पाकिस्तान को मिला धाकड़ ऑलराउंडर, भारत की बढ़ेगी मुश्किल, हार्दिक पांड्या को देगा कड़ी टक्कर। पाकिस्तान बनाम न्यूजीलैंड के बीच शुक्रवार के दिन त्रिकोणीय सीरीज का फाइनल मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में एक सौ चौंसठ रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए पाकिस्तान की टीम ने ये मुकाबला पांच विकेट से अपने नाम कर लिया। आपको बता दें, इस मुकाबले में पाकिस्तान के लिए सबसे बड़े हीरो मोहम्मद नवाज बने, जिन्होंने बाईस गेंदों में अड़तीस रनों की पारी खेली और टीम को बड़ी जीत दिला दी। आपको बता दें कि इसी मैच के बाद अब पाकिस्तान की टीम को एक ऐसा धाकड़ ऑलराउंडर मिल गया है जो आने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप में टीम इंडिया के साथ साथ बाकी टीमों के भी परेशानी बढ़ा सकता है। वो ऑलराउंडर कोई और नहीं बल्कि मैच के हीरो मोहम्मद नवाज हैं। जी हां, मोहम्मद नवाज जो कुछ समय पहले तक पाकिस्तान के लिए एक साधारण से गेंदबाजी ऑलराउंडर थे, एक साल के भीतर ही उन्होंने अपनी छवि क्रिकेट में ऐसी कर ली है कि अब उनसे बाकी टीमों को खतरा होने लग गया है। मोहम्मद नवाज की बात करें तो आज उन्होंने फाइनल मुकाबले में नंबर चार पर बल्लेबाजी करते हुए बाईस गेंदों में ही अड़तीस रन बनाए और मैन ऑफ the match का खिताब भी ले गए। इससे पहले उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ खेले गए आखिरी मुकाबले में पैंतालीस रन की पारी मात्र बाईस गेंदों में खेली। उनकी द्वारा खेली गई इस पारी के बदौलत पाकिस्तान को आखिरी मैच में भी जीत मिल गई थी। इतना ही नहीं बल्कि भारत के विरुद्ध एशिया कप में मोहम्मद नवाज ने बयालीस रन मात्र बीस गेंदों में ही बना दिए थे। मोहम्मद नवाज की ये पारियां बताती हैं कि खिलाड़ी जब सबसे ज्यादा जरूरत हो तो पाकिस्तानी टीम के लिए तेज तरार बल्लेबाजी करते हुए बड़ा योगदान दे सकते हैं। इतना ही नहीं, मोहम्मद नवाज सिर्फ बल्ले से ही नहीं बल्कि गेंद से भी शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। बांग्लादेश के खिलाफ खेले गई त्रिकोणीय सीरीज में उन्होंने एक विकेट निकाली और आज फाइनल मुकाबले में भी उनके नाम एक विकेट रही। ये बताता है कि मोहम्मद नवाज अब पूरी तरह से तैयार हैं पाकिस्तान के लिए बतौर ऑलराउंडर प्रदर्शन देने के लिए। अब लगातार मोहम्मद नवाज की तुलना भारतीय दिग्गज ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या से भी की जा रही है, लेकिन हार्दिक पांड्या वो ऑलराउंडर हैं जिन्होंने समय समय पर खुद को टीम के लिए साबित किया है। हालांकि कुछ ऐसा ही प्रदर्शन मोहम्मद नवाज का भी रहा है, लेकिन अब ये समय बताएगा कि टी ट्वेंटी विश्व कप में कौन सा ऑलराउंडर सबसे भारी पड़ता है। क्या वो मोहम्मद नवाज होंगे या फिर टीम इंडिया के हार्दिक पांड्या। इंडिया पाकिस्तान की जंग देखने वाली होगी, लेकिन साथ ही साथ इन दोनों दिग्गज ऑलराउंडरों के बीच जो भिड़ंत होगी उसे देखने के लिए भी फैंस काफ़ी उत्साहित रहेंगे। कमेंट बॉक्स में अपने फेवरेट ऑलराउंडर का नाम बताना ना भूलेगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया के साथ।